तो यहाँ पर मैं रामगढ़ के लिए आपको थोड़ा सा ट्रैवल वे बता रहा हूँ। तो मैं उठा था सुबह सात बजे, नहाने धोने के बाद में हमने सही दस बजे यहाँ से बस पकड़ी थी। बस नहीं पकड़ी, लोकल टेंपू पकड़ा था, पंद्रह रुपये, दो बंदे थे हम, पंद्रह पंद्रह में हम पहुँचे सदीन सर। सदीन सर से फिर हमारे ही कोई रिलेशनशिप में दोबारा हमें बस की जगह मिल गई जीप। जीप ने हमें छोड़ा बावड़ी गेट, फतेहपुर। जो बावड़ी गेट है फतेहपुर में, वैसे तीन स्टैंड है, क्षत्रिय, बावड़ी गेट और मंडावा बस स्टैंड, जो मंडावा झुंझुनू के लिए बस जाती है। उसके बाद में हमें वहाँ से फिर मैं अंदर गया तो मैंने पूछा रामगढ़ के लिए बस, उसको तो मैंने पचास रुपये दिए थे दो बंदे के। राम फिर कुछ साइन वाइन कराने थे, नगर पालिका जाए। उसके बाद में क्षत्रिय बस स्टैंड पे जाके पूछा कि रामगढ़ के लिए बस, तो उन्होंने बताया कि बाहर ही लगती है, जो बावड़ी गेट पे भी नहीं लगती, क्षत्रिय बस स्टैंड के अंदर भी नहीं लगती, मंडावा बस स्टैंड पे भी नहीं लगती, क्षत्रिय बस स्टैंड के बाहर रोड पे, बाहर की साइड मेडिकल के सामने लगती है। तो वहाँ चला गया मैं, वहाँ से बस पकड़ी तो उसने लिए तीस तीस रुपये रामगढ़ के लिए। बस सर्विस बहुत धीमी थी तो मैंने दो चार ड्राइवर को सुना भी दिए। एक एपी फीस ली थी रास्ते में, ड्राइवर को दो चार बातें भी सुना दी, तो वहाँ ड्राइवर ही चेंज हो गया उस, क्योंकि वो ड्राइवर बहुत धीमी चला रहा था। रामगढ़ बाईस किलोमीटर, चौबीस किलोमीटर है शायद फतेहपुर से। उसके बाद में बीच में एक एपी फीस मैंने ली थी। उसके बाद में ड्राइवर चेंज हो गया था। ड्राइवर चेंज होने के बाद में बीच में खोटिया, रुकनसार, देवास ये गांव आते हैं। हाँ, उनके ट्रैवल यात्रा पूरी करने बीच में कुछ दारू के ठेके भी आते हैं। और रामगढ़ से ए, फतेहपुर से रामगढ़ के बीच जो सड़कें पड़ती, सड़क सर्विस सही है। उसके बाद में रामगढ़ बाईपास पे वो उतर रहा था, बाईपास पे ही हमारा काम था, कुछ रामगढ़ तहसील से कुछ साइन करवाने थे, तो वहाँ उतर रहा नहीं गलती से, क्योंकि नॉलेज नहीं है, नए बंदे गए। तो उसके बाद में फिर हम बस स्टैंड पे ही चले गए अंदर, रामगढ़ जो बस स्टैंड है अंदर उसमें चले गए। उसमें जाने के बाद में पता चला कि वापस आना पड़ेगा, फिर पैदल पैदल वापस आए, फिर गए तहसील में साइन करवाने। जब साइन करवा लिए, साइन कराने में काफ़ी टाइम लगा। फिर बाहर आया तो एक पोदार जी का जोहड़ है, वो देखा होगा, वो वीडियो मैंने डाल रखा है, वो देखा। उसके बाद हम वापस बस स्टैंड आए, वहाँ कुछ खाया और वही बस पकड़ के वापस फतेहपुर।